शहर में दुरघटना और अपराध को नियंतरण करने के उद्देश से उज्जैन स्मार्ट सिटी द्वारा इंटीग्रेड़ेड़ ट्रैफिक मेनेजमिन सिस्टम को स्थापिट किया गया जिससे यातायात नियंतरण करने में काफी सुविधा मिली इससे वहनों की गती पर न लगाए गए हैं साथ ही शहर के साथ एंट्री एग्जिट पॉइंट्स पर सर्विलांस कैमरा भी लगाए गए हैं सभी चौराहों पर पब्लिक एड्रूसिंग वा इमर्जेंसी कॉल बॉस सिस्टम भी लगाए गए हैं इसके साथ ही 12 जगह स्पीड डिटेक्शन सिस्टम लगाए गए हैं पर योजना से शहर में नियमों का पालंग बढ़ा है आईटी एमेस द्वारा नियम तोड़ने वालों के विरुद्ध आटोमेटिक चालान बनाए जा रहे हैं आईटी एमेस के माध्यम से ट्रिपल राइडिंग, नो हेल्मिट, रेड लाइट वाइलेशन ओवर स्पीडिंग के चालान बनाए जाते हैं चालान वाट्स एप और मैसेज पर नियम तोड़ने वालों को तुरंत पहुँचाय जा रहा है आईटी एमेस के चालान को MP online, help line number अथवा यातायात थानों के माध्यम से जमा किया जाता है यातायात संबंधी किसी भी सहायता क के लिए स्मार्ट सिटी ने help line number जारी किया है अप्रेल 2022 तक कुल 1,18,666 चालान बनाए गए हैं और 1,10,000,000 का fine जमा हो चुका है स्मार्ट सिटी ने ऐसे लोगों को भी चिनित किया है जो आदतन ट्राफिक नियम तोड़ते हैं इन लोगों की सूची कारवाई के लिए पु पुर्जक की कुल लागत 35 करोड 28 लाग रुपए है झालान बनाए लागता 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 लागत